तो केराटोपैथी शुरू करते हैं। केराटोपैथी जो कि एक नॉन इन्फ्लामेटरी डिजीज़ है कॉर्निया की। हमने सब में पढ़ा कि इन्फ्लेमेशन हो रही थी, उसके अंदर हमारे इन्फ्लेमेटरी सेल्स इन्वॉल्व थे, लेकिन इसके अंदर नहीं होगा। इसके अंदर क्या होगा कि जो हमारी मेटाबॉलिक एक्टिविटी है ना कॉर्नियल एपिथेलियम की, वो डिस्टर्ब हो जाएगी। कॉर्नियल एपिथेलियम की मेटाबॉलिक एक्टिविटी क्या होगी, उसने एटीपीज बनाने होंगे, ठीक है, उसने फिर मेटाबॉलिक वेस्ट जो होंगे उसको रिमूव करना होगा। फिर उसकी बॉडी पे आपको पता है कि माइक्रोविलाई प्रेजेंट होते हैं, माइक्रोविलाई ने फिर ऊपर जो टीयर फिल्म को मेंटेन करना होता है। फिर आपको पता है सबसे ऊपर वाली लेयर ही ये है, इसकी सारी सेंसेशन भी इसके अंदर होंगी कॉर्निया की, ठीक है। अगर इसकी मेटाबॉलिक एक्टिविटी मेंटेन नहीं रहेगी तो कॉर्नियल एपिथेलियम खुद ब खुद ही डिस्ट्रॉय होना शुरू होंगे, टूटना शुरू हो जाएंगे, ठीक है। तो इसकी दो टाइप्स हैं, एक है हमारी Neurotrophic Keratopathy है, ठीक है, और दूसरी है Exposure Keratopathy, जो कि हम नेक्स्ट पढ़ते हैं। पहले भी हम केराटोपैथी पढ़ लेते हैं न्यूरोट्रोफिक वाली। उसके अंदर क्या होगा कि हमारी डीजनरेशन होगी कॉर्नियल एपिथेलियल सेल्स की। वो क्यों होगी, मैं आप लोगों को बता चुका हूँ कि जो हमारे एपिथेलियल सेल्स हैं वही टूटने हैं। वो क्यों टूट रहे हैं? क्योंकि जब इम्पेयर्ड कॉर्नियल इनर्वेशन हो जाएगी। कॉर्निया को इनर्वेशन कौन कर रहा था, आप लोगों को मैंने पढ़ाया था कि लॉन्ग सिलियरी नर्व आ रही थी हमारी, जो कि ऑप्थेल्मिक ब्रांच थी ट्राइजेमिनल नर्व की, फिफ्थ फिफ्थ नर्व की ट्राइजेमिनल नर्व की ब्रांच आ रही थी लॉन्ग सिलियरी नर्व। उसकी इनर्वेशन इम्पेयर्ड क्यों हो सकती है वो आपको मैं रीज़न पढ़ाऊंगा एटियोलॉजी में जाके, लेकिन आप ये समझ लो कि पैथोजेनेसिस इसकी क्या होगी। आपको पता है कि अब इम्पेयर्ड हो चुकी है उसकी इनर्वेशन, तो हाइपोएस्थीसिया हो गया, मतलब एक तरह के एनेस्थीसिया हो गया हुआ है, कोई इनर्वेशन नहीं रही, किसी तरह की सेंसेशन नहीं रही। जब सेंसेशन ही नहीं रहेगी रहेगी तो रिफ्लेक्स एक्शन क्या होगा? रिफ्लेक्स एक्शन आप लोगों को पता था कि हमारे कॉर्निया का रिफ्लेक्स एक्शन है, इसने बाद में सिक्रीशन रिलीज़ करनी होती है, लैक्रीमेशन करनी होती है, आई को प्रोटेक्ट करना होता है, ठीक है। वही प्रोटेक्ट करते हैं, जब हम उंगली लगाते हैं तो यही सेंसेशन लेता है और जाके हमारा ब्रेन रिफ्लेक्स एक्शन देता है तो आंख बंद करता है, ठीक है। एक तो प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म डिस्टर्ब हो जाएगा, तो ऐसे फिर हमारे जो एपिथेलियल सेल्स हैं ना वो बाहर के इन्वायरमेंट को वल्नरेबल हो जाएंगे कि वो किसी भी तरीके से ट्रोमेटाइज हो सकते हैं, ठीक है, क्योंकि आपको पता है प्रोटेक्टिव लेयर ही डिस्टर्ब हो चुकी है। दूसरा ये होगा कि आपको पता होना चाहिए कि जो हमारे सिलियरी नर्व्स हैं ना वही हमारे एपिथेलियल सेल्स की मेटाबॉलिक एक्टिविटी को कंट्रोल कर रहे हैं। अगर वो मेटाबॉलिक एक्टिविटी नहीं कंट्रोल करेंगे, जो हमारे वेस्ट हैं, जो आ, मतलब जो मेटाबॉलिक वेस्ट बन रहे होंगे वो मेटाबोलाइट्स रिमूव ही नहीं हो पाएंगे एपिथेलियल सेल्स से। जब मेटाबोलाइट्स अंदर रहेंगे, साल्ट वगैरह अंदर रहेंगे तो पानी भी अंदर जाएगा, ठीक है, वो सेल्स एडिमेटस हो जाएंगे और ख़ुद ब खुद ही आ, गिरने शुरू हो जाएंगे, टूटने शुरू हो जाएंगे, एक्सोफोलिएशन होनी शुरू हो जाएगी, ठीक है। फिर ऐसे जो गोबलेट सेल है साइडों पे हमारे उसके कंजक्टिवा के वो भी टूटेंगे, तो हमारी टीयर फिल्म भी डिस्टर्ब हो जाएगी, टीयर फिल्म भी डिस्टर्ब होगी, ठीक है, मेटाबॉलिक एक्टिविटी भी नहीं रही, एपिथेलियल सेल्स भी टूट गए और हमारी कोई सेंसेशन भी नहीं रही। और एक चीज़ है जो बुक के अंदर नहीं लिखी हुई, नर्व्स और जो हमारे एपिथेलियल सेल्स हैं इनके अंदर म्यूचुअल रिलेशन होता है। म्यूचुअल रिलेशन क्या होता है कि ये दोनों ग्रोथ फैक्टर रिलीज़ कर रहे होते हैं। नर्व्स ग्रोथ फैक्टर रिलीज़ कर रही होती है कि ताकि जो हमारे एपिथेलियल सेल्स हैं ना वो मेंटेन रहे, उनका मतलब एक तरह उनको हेल्दी रखने के लिए ग्रोथ फैक्टर रिलीज़ कर रही होती है। और जो हमारे एपिथेलियल सेल्स होते हैं वो ऐसी ग्रोथ फैक्टर रिलीज़ कर रहे होते हैं कि जो हमारी नर्व्स है ना वो मेंटेन रहे। आपको पता है डीनर्वेशन हो चुकी है नर्व्स की, तो वो ऐसी ग्रोथ फैक्टर रिलीज़ ही नहीं करेगी जो एपिथेलियल सेल्स के लिए हेल्दी हो। तो जो नए एपिथेलियल सेल्स बनेंगे भी ना तो वो प्रॉपर नहीं बनेंगे, वो ऐसे बिल्कुल उनके लूज से जंक्शन होंगे, वो टूटते जाएंगे और मतलब रिपेयरिंग भी नहीं हो पाएगी।
और इसके अंदर एटियोलॉजी क्या है, जो मसले मसाइल हमारी फिफ्थ क्रेनियल नर्व के अंदर आएंगे, ट्राइजेमिनल नर्व में जो आप लोगों को पढ़ाई है कि जो उसकी सिलियरी नर्व आ रही है आगे ऑप्थेल्मिक ब्रांच से निकल के, ठीक है, उसका जो भी मसला मसाइल होगा वो हमारा एक तरह का कोज बन जाएगा। सबसे पहले सर्जिकल ट्रॉमा आ गया, ब्रेन स्टेम के अंदर हमारा जो गैंग्लियन प्रेजेंट है ट्राइजेमिनल नर्व का, ठीक है, अगर उसकी एब्लेशन कर दें, उसको निकाल दें वहाँ से, तो भी मसले मसाइल शुरू हो जाएंगे, ठीक है। या फिर अल्कोहल ब्लॉक आ जाए, हम नॉर्मली जब न्यूरैल्जिया होता है ना ट्राइजेमिनल नर्व का, जब दर्द हो रही है ट्राइजेमिनल नर्व के थ्रू, तो हम उसके अंदर इंजेक्शन दे देते हैं अल्कोहल का, तो ब्लॉक कर देता है उस नर्व को, तो हमें कोई मतलब इनर्वेशन ही नहीं आती तो क्या पेन होगी। तो उस केस में हो सकता है कि हम ऐसी नर्व जो लॉन्ग सीरियल नर्व है उसको ब्लॉक कर दें तो यही सिम्टम्स आने शुरू हो जाएंगे। फिर कॉस्टिक न्यूरोमा हो सकता है, जो कि हमारा मिडल एरिया का न्यूरोमा, वहीं से हमारी नर्व पास कर रही है जो ट्राइजेमिनल नर्व है, तो उस उसको प्रेस कर देगा तो डिनर्वेशन हो जाएगी। या फिर सिस्टेमिक डिजीज़ है जो कि न्यूरोपैथीज कर सकती हैं, जैसे डायबिटीज़ मेलाइटस वगैरह है, सिफिलिस है, ठीक है, या फिर लेप्रोसी वगैरह है। और फिर हर्पस जोस्टर ऑप्थेल्मिकस में आप लोगों को मैंने बताया था कि वो हमारी जो नर्व्स है ना उनकी पैरालिसिस कर रही होंगी, अगर वो ट्राइजेमिनल नर्व का पैरालिसिस कर देगा तो सारे मसले मसाइल यही आ जाएंगे। फिर पेनिट्रेटिंग केराटोप्लास्टी, मतलब केराटोप्लास्टी कर रहे हैं, वो पेनिट्रेटिंग अंदर अंदर जाने वाली केराटोप्लास्टी, इसके अंदर कॉर्निया फिक्स कर रहे हैं, उसके दौरान कोई इंजरी आ सकती है। या फिर लेसिक सर्जरी है जो एक रिफ्रैक्टिव सर्जरी है, उसके दौरान कोई इंजरी आ सकती है नर्व को, तो मसले मसाइल आ सकते हैं। तो इसके अंदर क्लिनिकल फीचर्स क्या देखने को मिलेंगे, एक तो हमें पेनलेस रेड आई देखने को मिलेगी, सबसे जो मेन फीचर है। क्यों पेनलेस है, क्योंकि आपको पता है इनर्वेशन ही नहीं है तो पेन क्या होगी, ठीक है। और, और विजुअल एक्विटी डिक्रीज हो गया, आपको पता सामने एडीमा वगैरह चल रहा है, सेल्स के अंदर सारा पानी भर चुका हुआ है, सेल टूट रहे हैं, तो विजुअल एक्विटी डिक्रीज हो चुकी है, डिक्रीज लैक्रीमेशन हो गई। लैक्रीमेशन क्यों नहीं हो रही, क्योंकि नर्व्स ही नहीं है, तो नर्व्स नर्व्स ही तो लैक्रीमेशन करवा रही थी, हमारी आंख में से पानी निकाल रही थी कि आंख को बचाया जाए, नर्व्स ही नहीं है। बाकी सिलियरी कंजेशन देखने को मिलेगी आयरस और सिलियरी बॉडी की, ठीक है। और जो हमारी कॉर्नियल सेंसेशन है वो होगी नहीं, या होगी भी तो बिल्कुल माइनर से होगी, नर्व्स ही नहीं है तो कॉर्नियल सेंसेशन क्या रहेगी, ठीक है। और हमारा ब्लरी सा कॉर्निया होगा क्योंकि एडीमा वगैरह हुआ हुआ है। और अगर हम टू परसेंट फ्लोरेसेंस करते हैं ना, फ्लोरेसेंस डाई मैंने आप लोगों को पढ़ाया था कि एपिथेलियल सेल्स की डाई होती है, तो सेंटर में से सेल हमें टूटे नजर आएंगे और सेंटर साइडों वाले सेल है ना जो इस गोलाई में बने होंगे, फोल्ड से बने होंगे, तो ये इम्यूनोफ्लोरेसेंस का रिजल्ट आएगा। और हो सकता है जो हमारे सेल्स बचे हैं ना, जो एपिथेलियल सेल्स सारी सेंटर वाले टूट चुके हैं, जो साइडों पे ये सेल बता, बता रहा हूँ ये वाले बचे हुए हैं एपिथेलियल सेल्स, ये कोलाजिनेज रिलीज करेंगे। कोलाजिनेज एंजाइम है जो कि हमारे कोलाजन है ना उसको डाइजेस्ट करता है, वो कोलाजन रिलीज करेंगे, नीचे वाली स्ट्रोमल लेयर है उसके कोलाजन को खाएगा और एक तरह का अल्सर बनता जाएगा, इसको हम कहेंगे स्टीराइल अल्सर है, इसके अंदर कुछ भी बैक्टीरिया नहीं प्रेजेंट और लेकिन फिर भी अल्सरेशन हो रही है, ठीक है। और कॉर्नियल मेल्टिंग होनी शुरू हो गई, लिक्विफैक्टिव नेक्रोसिस एक तरह की शुरू हो चुकी है। अगर सेकेंडरी इन्फेक्शन हो गया बैक्टीरिया का तो पोर बन जाएगा, अल्सरेशन का पोर हो जाएगा, अच्छा खासा परफोरेशन देखने को मिलेगी। और ट्रीटमेंट, इसके ट्रीटमेंट में हम क्या करेंगे, ट्रीटमेंट में आ जाएगा कि अगर कोई भी टॉपिकल टॉक्सिक ड्रग है ना वो नहीं देनी, जैसे बेंज़ालकोनियम वगैरह हम दे देते हैं अक्सर बैक्टीरिया के लिए, ठीक है, इस, इसके अंदर केस के अंदर नहीं देनी। और आर्टिफिशियल टीयर्स वगैरह दो, आपको पता है लुब्रिकेशन सारी लॉस्ट हुई है। फिर एंटी कोलाजनेज ड्रग्स दो, आपको पता है कोलाजन नेज एंजाइम रिलीज हो रहा है तो उसके लिए हमने एंटी कोलाजनेज ड्रग्स देनी है, जैसे डॉक्सीसाइक्लिन वगैरह, टेट्रासाइक्लिन है जो सिस्टेमिक भी दो और ड्रॉप्स भी दो। फिर टॉपिकल नर्व ग्रोथ फैक्टर देने में आपको बताया जो नर्व है ना, नर्व ही डी डी इनर्वेशन हो चुकी है उसकी, ठीक है, उसको रिपेयर करने के लिए हम ग्रोथ फैक्टर डाल लेंगे आंख के अंदर। और जो ऑटोलॉगस सीरम है वो रिपेयरिंग के लिए हेल्प करता है, वो भी आंखों में डालो, उसके भी ड्रॉप्स दो। या फिर कोई सिंपल टेपिंग वगैरह कर दो आईलिड की कि एक्सटर्नल एनवायरनमेंट से आंख बच सके, या फिर बोटुलिनम के इंजेक्शन दे दो। आपको पता है ओकुलर मोटर नर्व है जो हमारी लिवेटर मसल को सप्लाई कर रही है, अगर उसको हम इंजेक्शन दे देंगे ना तो प्रोप्टोसिस हो जाएगा, खुद ब खुद ही हमारी आँख आंखें जो आईलिड है दोनों दोनों आपस में मिल जाएंगे, गिर जाएंगे। और सिलिकॉन लेंस आप यूज़ कर सकते हो कॉन्टैक्ट लेंस एक्सटर्नल एनवायरनमेंट से बचाने के लिए, या फिर आप एमनियोटिक ट्रांसप्लांट कर दो, एमनियोटिक मेम्ब्रेन, वो भी आपको पता है कि काफ़ी हेल्प करती है हमारी रीजनरेशन के अंदर, सेल्स की रिपेयर के अंदर बहुत ज़्यादा हेल्प करती है। कंजक्टिवल फ्लैप लगा दो, कंजक्टिवा का लो फ्लैप और सामने आंख, आपने सिर्फ एक्सटर्नल एनवायरनमेंट से बचाना है सारे प्रोसीजर्स के लिए है। या टार्सोरेफी कर दो, आपको पता है दो आईलिड है तो ठीक है, उसको सुचर कर दो इधर से भी साइडों से भी, तो हमारा मसला मसाइल हल हो जाएगा। उसके बाद हम चलते हैं Exposure Keratopathy की तरफ, जो कि सेकंड फॉर्म ऑफ केराटोपैथी है। एक्सपोजर नाम से पता चल रहा होगा कि हमारी आंख एक्सपोज हो रही है एक्सटर्नल एनवायरनमेंट को। इसके अंदर होगा कि हमारा जो लिड है ना, आई लिड है दोनों, वो इनकम्प्लीट इनक्लोजर हो गया, मतलब क्लोज हो ही नहीं रहे होंगे सही तरह से, बीच में से थोड़ी सी आंख नज़र आ रही होगी। जब एक्सटर्नल एनवायरनमेंट को आंख नज़र आएगी तो ड्राई आउट होने के ज़्यादा चांसेस होंगे। ड्राई आउट होगी तो जो हमारी सबसे पहले लेयर है, एपिथेलियल सेल लेयर है, वो टूटेंगे, ठीक है, तो वही कंडीशंस दोबारा से हमें देखने को मिलेगी। एटियोलॉजी देखते हैं। एटियोलॉजी में सबसे पहले जो जो भी चीज़ हमारे लिड को क्लोज होने से रोकेगी तो वो एटियोलॉजी होगी। तो इसमें क्या क्या हो सकता है, न्यूरोलॉजिकल हो सकता है कि बेल्स पालसी हो, जो कि सेवन नर्व पालसी है, जो कि जस्टिन बीबर को भी हुई थी, ठीक है। उसमें आप लोग समझ रहे होंगे कि अब ड्रूपिंग आईलिड होता है, मतलब आईलिड नीचे को ड्रूप हुआ होता है, तो उसके अंदर कैसे हमारी आईलिड है वो कैसे एक्सपोज हो सकती है। उसके अंदर ये कंडीशन हो रही होती है कि आईलिड बेशक आपको ड्रूप हो रहा होता है, लेकिन आप आंख को कम्प्लीटली बंद नहीं कर पा रहे तो थोड़ी सी आंख खुली रहती है, तो उसके अंदर भी ये मसले मसाइल देखने को मिल सकते हैं। फिर हाइपरथायरॉयडिज्म हो सकता है, इसके अंदर प्रोप्टोसिस हो जाता है, हमारा जो आई बॉल है काफ़ी बड़ा हो जाता है, तो उसको जो हमारे आईलिड है ना उसको क्लोज ही नहीं कर पाते, मतलब पूरा की तरह पूरा कवर कर ही नहीं पाते, तो मसले मसाइल शुरू हो जाते हैं यही वाले Exposure Keratopathy के। फिर एक्ट्रोपियन है जो कि हमारा आप लोगों को मैंने पढ़ाया था, जिसके अंदर हमारे जो आईलिड है ना वो इवर्ट कर जाते हैं बाहर की तरफ, और बाहर की तरफ इवर्ट कर जाएंगे तो हमारा आईलिड प्रॉपरली क्लोज ही ना होगा, तो कुछ ना कुछ एरिया नज़र आता रहेगा हमारा एक्सटर्नल एनवायरनमेंट को। फिर ब्लेफरोप्लास्टी है जो कि एक सर्जिकल प्रोसीजर है जो हम प्रोप्टोसिस कर रहे थे। प्रोप्टोसिस अगर हुआ हुआ है, ठीक है, तो उसके अंदर से हम कुछ स्किन रिमूव करते थे, कुछ अंदर से टिश्यू रिमूव करते थे, फैट वगैरह रिमूव करते थे, ताकि मसल छोटा हो और हमारा आईलिड अच्छी तरह से तरीके से ओपन होना शुरू हो जाए। अगर वो ज़्यादा कर देंगे तो आपको पता है आईलिड अपनी पोजीशन से भी ऊपर चला जाएगा, तो फिर भी आई एक्सपोज होती रहेगी थोड़ी बहुत एक्सटर्नल एनवायरनमेंट को। पैथोजेनेसिस में क्या आएगा, आपको पता है कि अगर हमारी आईलिड कॉन्स्टेंटली मतलब मॉइस्चर रह रही होती है, क्योंकि ड्यूरिंग डे टाइम हम ब्लिंकिंग कर रहे होते हैं, ठीक है, उसकी वजह से मॉइस्चर रह रही होती है, रात को हम आंखें बंद कर लेते हैं और सुकून से सो जाते हैं। लेकिन अभी दोनों फीचर्स नहीं आ रहे होंगे, इसकी वजह से हमारी आई ड्राई आउट होगी, ठीक है, डेसिकेशन होगी, कॉर्नियल एपिथेलियल सेल्स के ड्राई ड्राई हो जाएंगे एपिथेलियल सेल्स और टूट के गिरना शुरू हो जाएंगे। और पंक्टेड एपिथेलियल सेल रीजन देखने को मिलेगा। पंक्टेड होता है मतलब छोटे छोटे पीसीज ना एपिथेलियल सेल्स के टूट के गिरना शुरू हो जाएंगे, इसको हम पंक्टेड एपिथेलियल सेल्स।
ओरिजिन हो रही है, वो हो सकता है कि बाद में पंक्टेट आपस में ज्वाइन करना शुरू करते हैं, बड़े बड़े अल्सर बनना शुरू करते हैं, उसको हम कहेंगे लार्ज एपिथेलियल डिफेक्ट्स आने शुरू हो गए हैं और उसके बाद वो एक तरह का अल्सरेशन में भी कंडीशन जा सकती है। अगर ऊपर से सुपरसीडल बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो गया तो फिर वो परफोरेशन की तरफ भी केस जा सकता है, ठीक है। क्लिनिकल फीचर्स हैं वो क्या देखने को मिलेंगे, सिम्टम बिल्कुल सेम होंगे ड्राई आई के साथ, मतलब foreign body sensation, red conjunctiva और साथ में हमें लैक्रीमेशन सेक्टर सेक्टर, ठीक है। साइंस में क्या आएगा कि जी हमें पंक्टेट एपिथेलियल केराटाइटिस जो मैं बता चुका हूँ, फिर लार्ज पंक्टेट एपिथेलियल केराटाइटिस वही बता चुका हूँ, फिर अल्सर कैसे बनेगा वही बता चुका हूँ, और फिर हमें परफोरेटेड अल्सर देखने को मिलेगा, सेकेंडरी बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो गया, ठीक है। और आई वर्स होगी मॉर्निंग के टाइम, आपको पता है जब दिन में तो सूरज निकलता है, ठीक है, सूरज की जो रेज होंगी, जो थोड़ा बहुत हमारा आई एक्सपोज हो रहा है उसके अंदर थोड़ी बहुत जो टीयर फिल्म थी उसको भी ड्राई आउट कर देंगी, जिसकी वजह से आई दिन में ज़्यादा वर्स होगी इन पेशेंट्स के अंदर। और ट्रीटमेंट क्या होगा, ट्रीटमेंट में आर्टिफिशियल टीयर देने, आपको पता है लैक्रीमेशन सिस्टम रिड्यूस हुई हुई है, और साथ में टार्सोरेफी कर देनी, अगर ये हमारे दोस्त आईलिड है ना तो उनको साइडों से सूचर कर देना है। फिर आईलिड का बहुत थोड़ा सा पोर्शन एक्सपोज एक्सपोज हो गया, सारे के सारे कर दो तक तक जब तक हमारा ट्रीटमेंट नहीं हो जाता, ठीक है। और हमने मेनली तो ट्रीट उसको करना है, एटियोलॉजी जो कोज चल रहा है उसको ट्रीट करना है, ये तो बस सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट है। और टॉपिकल एंटीबायोटिक्स ज़्यादा सेकेंडरी इन्फेक्शन ना हो पाए, और एक्टोपियन की सर्जरी करो अगर एक्टोपियन पाया जाता है तो।